आपके माध्यम से सदन से और सदन के माध्यम से पुरिदेश को early warning, early warning, early warning, early warning बोलते ही गए अंगरेजी में जितने भी गंभीर प्रकार के सब्द है अपने बासन में डाल कर इसको बताया गया मैं सदन के सामने स्पस्टता करना चाहता हूँ 23 जुलाई को केरल सरकार को Early Warning भारस सरकार की और से देख गई दी गई थे 23 जुलाई को 7 दिन फेले फिर 24 गो गई फिर 25 गो गई 26 तारीक को मानिवर एक आगाया कि 20 सेंटीमिटर से ज़्यादा बार्षा होगी बारी बर्षा होगी लेंड्सलाइड होने की संभावना है मड़ भी रश होकर आ सकता है और लोग इसके अंदर दपकर मर भी सकते हैं मैं कुछ कहना नहीं चाहता है मगर भारत सरकार की Early Warning सिस्टिम पर सवाल किये गए इसलिए मैं कहता हूँ Please listen us, please listen us मत चिलाइए, please read it जो Warning बेजा है उसको पढ़िये जरा और इस देश में कई राज्य सरकार है ऐसी हैं, जिन्हों ने इस प्रकार की Warning का उप्योग करकर Zero Casualty Disaster Management किया है मैं औरी सार राज्य सरकार के लिए भी उस वक्त हमारी नहीं थी नवीन बाबु की थी हमने साथ दिन पहले साइक्रोन का एलर्ट बेजा सिर्फ एक वक्ती मारा गया वो भी गलती से मारा गया गुजराज सरकार को हमने साइक्रोन का एलर्ट तीन दिन पहले बेजा एक पसू भी नहीं मरा सार मगर मैं बड़ी विनमरता के साथ कहना चाहता हूँ कि आप जो गिसे पिटे सब्द यहां लेकर आए हैं और डिमांड ही करते जा रहे हैं अल्ली वर्निंग सिस्टिम है भारत सरकार ने 14 के बाद अल्ली वर्निंग सिस्टिम के लिए 2000 करोर रुपया खर्च किया है और इसको साजा किया जाता है मांडवर साथ दिन पहले हर राजय को सुचना बेजी जाती है और वो सुचना साइट पर सबके लिए भी उपलब्द hy मान्य सान्सदों के लिए भी उपलब्द है मगर कुछ लोगों को है कि यहां की साइटे खोलते ही नहीं, वीदेश की ही खोलते हैं, तो अब वीदेश में तो इसकी early warning system आएगी नहीं हमारी साइट देखने ही पड़ी की मानेवर, मानेवर, वर्षा, एक मीट अब सुनो भाई, मैंना ध्यान साब को सुना है, सुनिये जरा, इस तरह से नहीं चलेग हो, early में alert हो जाए, मेरा किसी को ताना लगाने का आशय नहीं है, वर्षा के लिए early warning system है, heat wave के लिए है, तूफान के लिए है, चक्रवात के लिए है, यहां तक बीजली के लिए भी early warning system है, जो दस मीट पहले बीजली अक्सांस रिखांग के साथ कहा गिरेगी, वो सिधा collector को inform करती, मगर इसका कोई जिक्रा नहीं करा है, मैं तो मानता हूँ जानकारी का अभाव होगा, जानकारी का अभाव है, तो भी ठीक नहीं है, और रादनीती है मनेवर, तो बहुत लुख़त है, मनेवर कई सारे राज्यों ने इसका उप्योग भी किया है, और परिणाम भी आ मैं आज सदन को बताना चाहता हूँ तेईस तारिक को ही मेरे ही अनुमोधन से नो एंडी आरेप की टीमे केरल के लिए लड़वाना हो गई थी कि वहाँ लेंड्सलाइड आ सकता है भारत सरकार ने नो एंडी आरेप की टीमे विमान से वहाँ भेजी मैं पूछ सकता हूँ मानिवर इतना मुझे पूछते हैं सारे लोग केरल सरकार ने क्या किया अनि अनधीकरोट लोग रह रहे थे नहीं रहे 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 थे मगर वलरिवल सिचुएशन तो थी इनको सिप्ट किया गया है क्या क्यूं नहीं किया गया कौन रोखता था और में किया गए जितना बोलोगे उतना नुक्सान होगा मैं बोलना नहीं चाहता परन्तु जब आप आरोपात्मक तरीके से बात के तो मैं सांती से यहां बैठका सुनने ही आए मैं आज आपके माध्यम से कहना चाहता हूं कि अल्ली वर्निंग सिस्टीम नरेंद्र मोदी जी जालूहा और तेईस तक दुनिया की सबसे आधुनिक अर्ली वर्निंग सिस्टीम कहीं पर है तो भारत में और इसका साथ दिन पहले साथ दिन पहले इसका अनुमान देने वाले चारही देशे उसमें से एक भारत ही मगर उसको पढ़ना पड़ता है डिमांड करने से कुछ नहीं होता मानेवर जो उन्होंने कहा कि वह डिजास्टर के पैसे रिलीज करने का राज्य के साथ पास अधिकार नहीं है वो गलत है म मैं इसकी भी स्पष्टा करना करता हूँ कि सदन का रेकोर्ड साप रहना चाहिए एस डि आरेफ में 10% रासी कोई भी राज्य अपने हिसाब से अपनी गाइडलाइन से इस्यू कर सकता है और 100% रासी भारत सरकार की जो गाइडलाइन इस्यू हुए है गाइडलाइन की भारत सरकार की जरूरत नहीं है गाइडलाइन को सिर्फ फॉलो करना है मगर जो यह डिजास्टर के पैसे हैं और कोई हेड के अंदर तो खर्च नहीं हो सकते हमें इतना तो चेक एंड बैलेंस रखना पड़ेगा तो फिर भी 10% खर्च तो डिजास्टर के नाम से कुछ भ देने की जरूरत नहीं और बंगाल का भी कहा मनेवर डिटेल स्टेट्मेंट नित्यानन जी पड़ेगी मतलब मैं स्ट्रक्चर स्टेट्मेंट नहीं दे रहा हूं सिर्फ पस्ताय कर रहा हूं मनेवर बंगाल का भी कहा हमने 6,244 करोड रूपया 14 से 24 तक बंगाल के 419 करोड रूपया हमने रियम्बर्स कर दिया है मगर वहाँ थोड़ा प्रॉब्लेम है इसाब बेजने में अब वो तो मैं अच्छे से नहीं कर सकता है बंगाल नहीं करना पड़ेगा एकाउंट देना पड़ता है तो सरकार है कोई पोलिटिकल पार्टी नहीं है सरकार के रेगूलेशन होते हैं अकाउंटिंग सिस्टीम होती है एजी का ओडिट होता है हम किसी को नहीं मानेंगे ते थोड़ी तकलिफ आएगी मगर दिरे दिरे आदत पड़ रही है इंप्रूमेंट आया है इसलिए 624 में से 419 करोड रुपया इनका रिलीज हो चुका है और मैं फिर से कहना चाहता हूं मानेवर अर्ली वर्निंग सिस्टीम दी गई थी इसलिए 23 तारिक को हमने एंडी आरेप की 9 बटा लेने वहाँ पर हमने बेदी थी और 3 कल रवाना करी है एंडी आरेप की बटा लेने उतरने से भी अलर्ट अगर हो जाते तो काफी कुछ बच जाता मगर मैं किसी पे दोसार उपन नहीं करना चाहता हूं यह समय है केरल की सरकार के साथ खड़ा रहने का केरल की जनता के साथ खड़ा रहने का और जो लोग उनकी हानी हुए उनके साथ खड़ा रहने का मैं सदन को विश्वास दिलाना चाहता हूं irrespective of party politics नरेंद्र मोधी सरक केरल की जनता और केरल की सरकार दोनों के साथ चट्टाम की तर खड़ी रहेगी किसी को संसे रखने की ज़िए खड़ी बाद धार अजर खड़ी तूज विश्डी केरल की संसेध्रर माः ये खड़ी और का पार दो लोग तकूछरादी की ज़िए